दोस्तों, आज की मूवी है एक जादुई पॉट के बारे में, जो लोगों को बहुत सारे पैसे देती है, पर उन पैसों के बदले लोगों को एक कीमत भी चुकानी पड़ती है और एक हंसता खेलता परिवार इसकी कीमत चुकाते चुकाते अपनी जिंदगी नर्क से भी बदतर बना लेता है। ये सब कैसे हुआ, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। मूवी की शुरुआत में हमें एक लवली कपल एलिस और जॉन को दिखाया जाता है, जो कि बहुत ही आम जिंदगी बिता रहे थे और इन दोनों की जिंदगी बहुत ही मुश्किलों से भरी थी, क्योंकि इनकी फैमिली फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही थी। और एक दिन जब जॉन अपने ऑफिस में मन लगाकर काम कर रहा था, तभी उसके सुपरवाइजर को उसका काम पसंद नहीं आता और उसका सुपरवाइजर जॉन को खरी खोटी सुनाने लगता है। उधर दूसरी तरफ थोड़ी एक्स्ट्रा इनकम के लिए एलिस एक कंपनी में इंटरव्यू देती है, पर वो रिजेक्ट हो जाती है, क्योंकि उसके पास उस जॉब के मुताबिक रेलेवेंट डिग्री नहीं होती। और फिर वो निराश होकर वापस आ जाती है, पर तभी उसके घर के दरवाजे पर उसका मकान मालिक भी दस्तक दे देता है और उसे इस महीने का रेंट पे करने को कहता है। और अब एलिस बहुत ही परेशान हो जाती है, क्योंकि इस महीने रेंट पे करने के लिए उसके पास सफिशिएंट फंड नहीं होते। अगले दिन वो दोनों घर से सुपरमार्केट की तरफ निकलते हैं और वो दोनों आपस में बातें कर रहे थे कि तभी उनका एक्सीडेंट एक दूसरे कार से हो जाता है। वो दोनों तो ठीक थे, पर अब पुलिस भी वहाँ आ चुकी थी और इसलिए उनको वहाँ रुकना पड़ता है। पर तभी अचानक से एलिस की नजर एक शॉप पर पड़ती है और उस शॉप के सामने एलिस एक बूढ़ी औरत को भी देखती है, जो कि कूड़े से एक टी पॉट को उठाकर अपने शॉप में ले जा रही थी। और अब एलिस वहाँ भी पहुँच जाती है और उस बूढ़ी औरत से बातें करने लगती है और तभी उस बूढ़ी औरत का ध्यान पट जाता है और एलिस उस पॉट को ढूंढने लगती है और उसे वो पॉट मिल जाता है। और जैसे ही वो उस पॉट को उठाती है तो उसके दिमाग में एक अजीब सी लहर उठती है और वो उस पॉट को चुरा कर वहाँ से बाहर भाग जाती है। और अब एलिस जॉन को कार भगाने को कहती है और अब जॉन एलिस को कुछ चुराते हुए देखकर बहुत ही हैरान हो चुका था और एलिस जॉन से कहती है कि उसे वो पॉट बहुत ही अच्छा लगा और इसलिए उसने उसे चुरा लिया। अगली सुबह एलिस फोन पर एक ब्रोकर से बात कर रही थी जो उसके लिए इंटरव्यू सेट कर रहा था और तभी गलती से उसका सर हेयर स्ट्रेटनर से जल जाता है और उसका सर जलते ही वो टी पॉट हिलने लगता है और एलिस हैरान होकर उस पॉट की तरफ बढ़ती है और उसका ढक्कन खोलते ही वो उसके अंदर कुछ डॉलर्स देखती है और अब एलिस सोच में पड़ जाती है और उसे लगता है कि उसका सर जलना और इस पॉट में डॉलर्स का मिलना दोनों जरूर कनेक्टेड हैं और चेक करने के लिए वो एक बार फिर से अपने सर को जानबूझकर जलाती है और वो पॉट तुरंत ही हिलता है और इस बार उस पॉट में ज्यादा डॉलर्स थे और एलिस फिर से अपने पैर को जोर से चेयर पर जाकर मारती है और उस पॉट में चेक करती है तो उसे उस पॉट में और भी ज्यादा डॉलर्स मिलते हैं और एलिस ये देखकर खुश हो जाती है। अगले सीन में जॉन जब काम से घर आता है तो वो अपने घर में सब कुछ बिखरा हुआ पाता है और एलिस को इंजर्ड देखता है और जॉन एलिस को होश में लाने लगता है, पर तभी एलिस होश में आ जाती है और जॉन को वो पॉट दिखाती है और सारी बातें बताती है, पर जॉन को ये सारी बातें मजाक लगती है और तभी एलिस जॉन को एक बहुत ही जोर का थप्पड़ मार देती है और जॉन सोच में पड़ जाता है, पर तभी एलिस उस पॉट से बहुत सारे रुपए नीचे गिराती है और अब वो दोनों समझ चुके थे कि जैसे ही वो अपने आप को नुकसान पहुंचाएंगे तो वो पॉट रुपयों से भर जाएगा और एलिस जॉन को फिर से मारती है और वो पॉट फिर से बहुत सारे पैसे उगलने लगता है।
और अब जॉन काफी सोच में था, उसे पता नहीं था कि ये सब क्या हो रहा है, इसलिए वो इस लफड़े में नहीं पड़ना चाहता और उस पॉट को वापस उसी शॉप में लौटाने जाता है, पर वो शॉप बंद थी। फिर जॉन उस पॉट को बेचने चला जाता है और टीवी पर उस पॉट को एक दूसरा आदमी देख लेता है और उस आदमी को वो पॉट बहुत ही पसंद आता है। इधर जॉन को उस पॉट के बदले मिल रहे रकम से वो खुश नहीं होता और इसलिए वो वापस घर आ जाता है और वापस आकर दोनों एक फैसला करते हैं कि वो लोग बहुत सारे पैसे बनाकर इस पॉट को बर्बाद कर देंगे और इसलिए वो लोग नए नए तरीके से अपने आप को चोट पहुंचाना शुरू कर देते हैं और बहुत सारे पैसे बना लेते हैं। और अब बहुत सारे पैसों की वजह से उनका लाइफस्टाइल भी चेंज हो गया था। वो लोग अपने आप को तकलीफ पहुंचाकर बहुत सारे पैसे बना रहे थे। अगले दिन एक सुबह दो लोग उसके दरवाजे पर पहुंचते हैं और वो दोनों जॉन पर अटैक कर देते हैं और उस गोल्डन पॉट के बारे में पूछने लगते हैं और वो जॉन को बहुत मारते हैं। पर एलिस वहां आ जाती है और उन गुंडों से कहती है कि उन्हें उस पॉट के बारे में कुछ भी नहीं मालूम। और अब एलिस उन गुंडों को कुछ पैसे देती है और वो गुंडे फिलहाल वहाँ से चले जाते हैं और अब वो दोनों बहुत ही सदमे में थे। और अब वो दोनों एक लाइब्रेरी में जाते हैं और उस पॉट के बारे में उन बुक्स में जानकारी ढूंढने लगते हैं। तभी एलिस को वहाँ एक बुक मिलती है जिसमें जादुई चीजों के बारे में लिखा हुआ था और उस बुक में उनके इस्तेमाल से होने वाले दुष्प्रभाव के बारे में भी लिखा हुआ था। और एलिस उस पेज को फाड़ देती है ताकि जॉन को इस बारे में कुछ भी पता नहीं चले और वो बेकार की टेंशन न ले। और अब वो दोनों बहुत ही मजे करते हैं और वो लोग उस पॉट से बहुत ही अमीर बन जाते हैं और उन पैसों से वो बहुत ही आलीशान घर खरीदते हैं और बहुत सारी महंगी महंगी कारें भी खरीदते हैं। और फिर एक दिन वो अपने घर पर पार्टी दे रहे थे, तभी वहाँ एक शख्स आता है और वो अपना नाम ली लिंग बताता है और वो एंटीक चीजों का कलेक्टर था। और अब जॉन एलिस को उस आदमी के बारे में बताता है, पर एलिस बहुत ही घबरा जाती है और ली के मुंह पर दरवाजा जोर से बंद कर देती है। और अब उसी रात में उनका मकान मालिक आ जाता है और वो उन्हें बहुत ही भला बुरा कहने लगता है और कहता है कि तुम जैसे दो कौड़ी के आदमी इतनी जल्दी अमीर कैसे बन गए। और अचानक से वो उनके हाथ से उस पॉट को ले लेता है और वहाँ से भाग जाता है और गुस्से में आकर उस पॉट को फेंक कर उस पर अपनी ट्रक को चढ़ा देता है। पर सरप्राइजिंगली उस पॉट को कुछ भी नहीं होता और वो दोनों उस पॉट को देखकर बहुत ही हैरान हो जाते हैं। उन्हें शक होता है और फिर वो लोग ली के पास जाते हैं और अब ली से उन्हें पता चलता है कि पॉट को नष्ट नहीं किया जा सकता और उस पॉट को नुकसान पहुंचाना बेवकूफी है। वो आगे कहता है कि वो पॉट इंसानों के अंदर मौजूद बुराई को बढ़ा देता है और अगर इस पॉट को इस्तेमाल करने वाले में जरा सी भी बुराई हो तो वो बहुत ही मुसीबत में फंस जाएगा। और अब जॉन वहाँ से बाहर आकर एलिस को उस पॉट को वापस उस शॉप में देने को कहता है, पर एलिस यहाँ मना कर देती है और कहती है कि हम उस पॉट से पैसे कंट्रोल में रहकर ही निकालेंगे। और अब वो लोग घर आ जाते हैं। फिर रात में वहाँ वही दो चोर आते हैं और उनके बनाए हुए पैसे को चुराने लगते हैं। और अब उन दोनों की नींद खुल चुकी थी और वो दोनों चोर को रोकते हैं और वो दोनों चोर कहते हैं कि हम यहाँ उस पॉट को चुराने नहीं आए और वो पॉट तुम ही रखो, क्योंकि हमने उस पॉट के कारण अपनी ग्रैंड माँ को बहुत ही तकलीफें झेलते हुए देखा है और इसलिए हम बस ये पैसे लेने आए हैं। और अब उन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है, पर वो दोनों उन चोर को रोक नहीं पाते।
अगले दिन जॉन खुद को चोट पहुंचा रहा था, तभी वो नोटिस करता है कि अब वो पॉट चोट लगने से कम पैसे दे रही थी और अब जॉन खुद को और ज्यादा नुकसान पहुंचाने के लिए एक बार में चला जाता है और वहां एक बहुत ही कमीने आदमी से मारपीट करने लगता है और जॉन बहुत ही घायल हो जाता है। पर अब भी वो पॉट उनके मुताबिक पैसे नहीं दे रहा था और अब एलिस और जॉन दोनों घर वापस आ रहे थे और हम देख पा रहे थे कि एलिस अब उस पॉट के लालच में फंसती जा रही थी और ड्राइविंग के दौरान उसे अपने सामने एक मजदूर मिलता है और वो उसे चोट पहुंचाने के इरादे से एक्सेलरेटर दबा देती है और उस मजदूर को उड़ाने वाली थी, पर तभी जॉन वहाँ स्टीयरिंग को घुमा लेता है और उस मजदूर को बचा लेता है। और अब जॉन और एलिस के बीच बहस शुरू हो जाती है और इसी बीच एलिस नोटिस करती है कि अब वो पॉट किसी दूसरे इंसान के इंसल्ट करने पर उसे बहुत सारे पैसे दे रहा था और अब एलिस दोबारा से जॉन की इंसल्ट करती है और पॉट फिर से उसे पैसे देता है और ये देखकर एलिस खुश हो जाती है और जॉन को कहती है कि वो भी एलिस को बुरा भला कहे। पहले तो जॉन कुछ भी नहीं कहता, पर एलिस के जोर करने पर वो पास्ट में अपने एक्स गर्लफ्रेंड के बारे में बताता है और अब एलिस को बहुत ही बुरा लगता है, पर तभी वो पॉट उन्हें बहुत सारे पैसे देती है और अब मानो उनका रोज का काम बन चुका था और वो दोनों एक दूसरे को अपनी जिंदगी के डार्क सीक्रेट के बारे में बताने लगते हैं और एक दूसरे को हर्ट करने लगते हैं। और अब उन दोनों को एक दूसरे के बारे में उन बातों का भी पता चल गया था जो कि शायद वो कभी भी एक दूसरे को बताना नहीं चाहेंगे। और अब एलिस उस पॉट के सामने दूसरों के डार्क सीक्रेट को भी सबके सामने बताना शुरू कर देती है, जिससे वो पॉट उन्हें बहुत सारे पैसे देने लगता है। और एक दिन एलिस लालच में आकर अपने ही बहन के एक डार्क सीक्रेट को उसके हस्बैंड के सामने बताने वाली थी कि उसका पहला बच्चा उसके पुराने एक्स बॉयफ्रेंड का है, पर तभी वो अपने बहन का चेहरा देखकर रुक जाती है और उसे अपनी गलती का एहसास हो जाता है और तुरंत ही वो वहाँ से दूर चली जाती है। रात में वो दोनों बातें कर रहे थे और जॉन एलिस की तारीफ करता है और कहता है कि तुमने अपने बहन का घर उजड़ने से बचा लिया, पर एलिस यहाँ खुश नहीं होती और वो जॉन से एक आखिरी और बहुत ही बड़ा दाव खेलने को कहती है और फिर वो लोग एक बहुत ही बड़े क्रिमिनल को मारने का प्लान बनाते हैं ताकि उसकी मौत से उन्हें बहुत सारे पैसे मिले और फिर वो लोग एक कब्र खोदने लगते हैं। पर तभी जॉन को अपनी गलती का एहसास होता है और यहाँ अपना मन बदल लेता है और एलिस से कहता है कि हमें ये सब रोकना होगा, पर एलिस कोई भी जवाब नहीं देती और कब्र खोदती रहती है। पर जॉन वहाँ से चला जाता है और वो सीधा ली के पास जाकर पहुँचता है और उससे अपने घर से उस पॉट को चुराने के लिए कहता है। पर ली कहता है कि अब बहुत ही देर हो चुकी है और उस पॉट को उन्हें खुद से उनके हवाले करना होगा, वरना वो दोनों बहुत जल्दी करप्ट हो जाएंगे और अपनी जान गंवा बैठेंगे। और अब उसी रात जॉन उस पॉट को लेकर खिड़की पर बैठ जाता है और एलिस को कहता है कि तुम्हें मुझे और इस पॉट में से किसी एक को चुनना होगा और एलिस कोई भी जवाब नहीं देती। और अब जॉन कहता है कि मेरे मरने के बाद ये पॉट ली को वापस लौटा देना और इतना कहकर वो खिड़की से कूद जाता है। और अब एलिस बहुत ही दुखी हो जाती है और वो भागते भागते नीचे पहुंचती है और जॉन को इस हालत में देखकर एलिस को अपने गलती का एहसास होने लगता है और वो ये सब छोड़कर उस पॉट को ली को देने के लिए तैयार हो जाती है।
और फिर वो दोनों सोने चले जाते हैं, पर तभी उसी रात उन्हें घर के नीचे कुछ आवाजें सुनाई देती हैं और जॉन चेक करने के लिए नीचे जाता है और देखता है कि उसका मकान मालिक उस पॉट को चुराकर वहां से भाग रहा होता है। और अब उस मकान मालिक को भी पता चल चुका था कि खुद को चोट पहुंचाने से इस पॉट से पैसे मिलते हैं और वो भी खुद को हर्ट करने लगा था। और अब जॉन और एलिस उस पॉट को वापस लेने के लिए उसके पास पहुंचते हैं, पर तभी वहां उन चारों के बीच फाइट होने लगती है और तभी वहां वही दोनों चोर फिर से आ जाते हैं और अब उस पॉट के लिए उन दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है और वो सारे लोग आपस में ही एक दूसरे को गोली मार देते हैं और उन सब की मौत हो जाती है। और अब जॉन और एलिस उस पॉट को उठा लेते हैं और उसे अपनी मर्जी से ली को जाके लौटा देते हैं। और अब ली उनकी तारीफ करता है और कहता है कि बहुत बड़े बड़े राजा महाराजा इसके प्रभाव से बच नहीं पाए, पर तुम लोगों ने बहुत ही हिम्मत दिखाई। और अब ली उस पॉट को समुद्र में फेंक देता है और इसी के साथ ये मूवी यहाँ खत्म हो जाती है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।